हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा सब्जेक्ट है GK. तो GK के अंदर पेज नंबर नाइन पे क्या लिखा है? PARTS OF THE BODY. तो यहाँ पे हमें क्या लिखा है? Draw lines to label the parts of the body. तो यहाँ पे जो ये लेबल्स दिए गए हैं तो उसको हमें क्या करना है? लाइंस करनी है, उसके साथ फॉलो करना है। ओके, तो फर्स्ट क्या लिखा है? Head, H E A D head. तो हेड कहाँ पे है उसके ऊपर हमें यहाँ पे लाइन करनी है, वहाँ पे फॉलो करना है, मैच करना है उसके साथ। ओके, तो ये क्या है? हेड। तो उसके साथ यहाँ पे मैच करना है। फिर है ई ए आर ईयर। तो ईयर कहाँ पे है? ये रहे। तो इसके साथ हमें यहाँ पे मैच करना है ईयर। ईयर यानी क्या होता है? कान। ओके, फिर नेक्स्ट है एन ई सी के नेक। तो नेक कहाँ पे है? यहाँ पे। तो ये है नेक। तो उसके साथ हमें नेक को ऐसे फॉलो करना है। ओके, फिर नेक्स्ट है E L B O W elbow. तो एल्बो कहाँ पे होता है? देखो ये हैंड्स है, यहाँ पे एल्बो होता है। ओके, तो हमें यहाँ पे मैच करना है एल्बो के साथ। ओके, फिर लिखा है H A N D hand. क्या है? हैंड। तो हैंड कहाँ पे है? यहाँ पे। तो हैंड के साथ फॉलो करना है। फिर लिखा है L E G leg, L E G leg. तो लेग कहाँ पे है? ये रहे। तो हमें ये लेग के साथ यहाँ पे फॉलो करना है। फिर है के एन ई ई नी। तो नी क्या होता है? ये रहा। तो ये यहाँ पे हमें इसे फॉलो करना है। ओके, फिर नेक्स्ट है आई। तो यहाँ पे आई ई वाई ई आई। तो आई यानी क्या होता है? आँख। तो यहाँ पे आई के साथ फॉलो करना है। फिर है N O S E nose. Nose यानी नाक। तो हमें नोज के पास ये लाइन को ले जाना है। देखो हो गया नोज। ओके, फिर है M O U T H mouth. तो माउथ कहाँ पे है? हियर। तो यहाँ पे हमें ऐसे लाइन करनी है। ओके, फिर है S H O U L D E R shoulder. क्या है? शोल्डर। तो हमें S H O U L D E R shoulder, तो हमें ये शोल्डर के पास ले जाना है। ओके, फिर है arm, A R M arm. Arm यानी क्या होता है? बाजू। देखो यहाँ पे आर्म को ऐसे फॉलो करना है। ओके, फिर है W A I S T waist. तो वेस्ट यानी क्या होता है? कमर। तो ऐसे हमें वेस्ट के पास ले जाना है। ओके, फिर नेक्स्ट है F I N G E R S fingers. तो फिंगर्स यानी क्या होता है? उंगली। तो देखो ये फिंगर्स के पास हमें फॉलो करना है। फिर है F O O T foot. तो फुट कहाँ पे है? ये रहा। तो ऐसे हमें फुट के पास। फिर है T O E S toes. तो हमें यहाँ पे ऐसे टोस के पास फॉलो करना है। ओके स्टूडेंट, आ गए आपको बॉडी पार्ट्स। चलो स्टूडेंट एक बार रिपीट करते हैं। Okay, head, ear, neck, elbow, hand, leg, knee, eye, nose, mouth, shoulder, arm, waist, fingers, foot and toes. Okay, ये सब है उसके बॉडी पार्ट्स।